Buddha BroadCast YouTube channel के सभी श्रोता वर्ग मंगल मैत्री अनुमोदामी। मैं आपका कल्याण मित्र मैत्रीय घोष आयुपाल स्थवीर, पीएचडी स्कॉलर मुंबई यूनिवर्सिटी। आज पुनः एक बार आपके लिए लेकर आया हूँ नया एपिसोड और आज हम जानने की कोशिश करेंगे तथागत बुद्ध और तथागत बुद्ध के महापरिनिब्बान के बाद उनके अस्थियों का क्या होता है। हम पिछले कुछ दिनों से कोशिश कर रहे हैं कि ये धर्म का तत्वज्ञान कोविड 19 जैसे वैश्विक महामारी और जिन परिवार को संक्रमण हुआ और ये संक्रमण में वो चल बसे, ऐसे कठिन और असहज परिस्थितियों में कोई धर्म धर्म का नाम लेकर मृत्यु के बाद, देहांत के बाद आपके स्वर्ग और नरक की कल्पना देकर क्या कोई आपसे कुछ ले रहा है? अगर ये अंधविश्वास की बातें, स्वर्ग और नरक की बातें धर्म ऐसे टाइम पर अगर सिखा रहा है, दे रहा है, कह रहा है, तो ये कितना गलत है। सो अस्थि विसर्जन क्यों, अस्थि विसर्जन का सही मतलब क्या होता है, और यहाँ पे ये समझाते समय स्वयं तथागत बुद्ध की अस्थियों का उनके महापरिनिर्वाण के बाद क्या होता है, यह दो बातें अस्पष्ट होने वाली है। मैंने किसी एपिसोड में कहा था कि बुद्ध ने स्वयं को मैं किसी भगवान, ईश्वर या परमात्मा का अवतार नहीं हूँ, ये कहा था। और इस सेंटेंस को प्रूव करने के लिए यह आज का एपिसोड थोड़ा सपोर्ट करेगा। तथागत बुद्ध क्या कहते हैं कि मैं सामान्य लोग जैसे जन्म लेते हैं, उनके माता-पिता होते हैं, उनके संस्कार होते हैं, उसी तरह मेरे खुद के माता-पिता, मेरे खुद का परिवार, परिवार के संस्कार, यानी तथागत बुद्ध किसी के अवतार नहीं, ये स्पष्ट होने के लिए तथागत बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद स्वयं तथागत बुद्ध के अस्थियों का क्या हो गया। और वही सिद्धांत तथागत बुद्ध और बोधिसत्व ऐसे महापुरुषों का निर्वाण जब होता है, महापरिनिर्वाण होता है, तब ये महापरिनिर्वाण के बाद उनके अस्थियों के साथ क्या होता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है, आवश्यक है। अगर तथागत बुद्ध के अस्थियों का विसर्जन हुआ, तथागत बुद्ध के अस्थियों के साथ विसर्जन करते हुए किसी ने कहा कि तथागत बुद्ध की ये अस्थियाँ किसी पवित्र गंगा में विसर्जित करने से उनको निब्बान के बाद कुछ मिलता है, तो यहाँ पे Buddhism तत्वज्ञान इस वाक्य को खंडित करता है, क्योंकि स्वयं बुद्ध ने पूरे दुनिया को कहा है, मृत्यु के पश्चात अगर किसी चीज़ को पाने के लिए कोई कहता है, बोलता है, तो मृत्यु के बाद कुछ नहीं है। स्वर्ग, नर्क, सुख, दुख, पाप, पुण्य, सत्य, असत्य, कुशल, अकुशल, ये सभी बातें मृत्यु के पहले होती है। इसीलिए तथागत बुद्ध का ये तत्वज्ञान उनके अस्थियों के साथ समझना और थोड़ा सा इजी जाएगा। तथागत बुद्ध ढाई हजार पूर्व इस भारतवर्ष का अंतिम सांस इस भारतवर्ष को देकर महापरिनिर्वाण को प्राप्त हो गए। तथागत बुद्ध उनके महापरिनिर्वाण के पश्चात उनकी अस्थियाँ, उनके पात्र, उनके वस्त्र और कुछ चीज़ें स्वयं तथागत बुद्ध के प्रति जितने धातु थे, जैसे दंत धातु, लोम धातु, नखा धातु और अस्थि धातु, अस्थि, ये अस्थियाँ तभी का जो जम्बूद्वीप था और जम्बूद्वीप में जितने राजा थे, बड़े-बड़े राजा थे, सम्राट चक्रवर्ती राजा तक, जब भी तथागत बुद्ध महापरिनिर्वाणस्थ होते हैं, उनका दाह संस्कार होने के बाद, उनका अग्नि संस्कार होने के बाद तथागत बुद्ध की ये पूरी अस्थियाँ जितने भी राज्य थे, ये सभी राज्यों को बांट दी गई थी। देखो, यहाँ विसर्जन हुआ नहीं, मतलब बुद्ध की अस्थि का विसर्जन होता ही नहीं। बुद्ध की अस्थियाँ बुद्ध के बाद जिनको ज़्यादा रिस्पेक्ट दिया जाता है वो है राजा वो लोग। फिर ये राजा जितने भी थे, सत्रह अठारह राजा थे, तथागत बुद्ध के महापरिनिब्बान यात्रा में शामिल हो गए। महापरिनिब्बान यात्रा में शामिल होने के बाद तथागत बुद्ध की अस्थियाँ हर एक राज्य को बांट दी गई और ये सभी राजाओं ने वो अस्थि का क्या किया, क्योंकि बुद्ध ने कहा था बुद्ध के महापरिनिब्बान के बाद आपको धम्म सिखाने हेतु, आपको धम्म की ऊर्जा का अनुभव देने हेतु सबसे बड़ा बुद्ध काम करेगा और वो है धम्म रूपी बुद्ध। धम्म के स्वरूप में यहाँ स्थापित हुआ जो बुद्ध है वो अनंत काल आपके साथ रहेगा। बुद्ध 80 साल के आयु में इस सारे संसार का निरोध लेकर चले गए, संसार को अलविदा कह के चले गए। पर आज ढाई हजार साल के बाद केवल भारतवर्ष नहीं, केवल कोई एक देश नहीं, चालीस देश आज की तारीख में तथागत बुद्ध के महान धम्म का ज्ञान आत्मसात कर रहे, देख रहे हैं और कितने सारे आसपास के देश अपने अपने देशों की परंपरा में तथागत बुद्ध का ज्ञान, एक मध्यम मार्ग का ज्ञान, it's a middle path way of my country, उसका स्वीकार किया है। कौन सा बुद्ध काम कर रहा है? बुद्ध ने कहा हुआ धम्म रूपी बुद्ध। जापान में तो कभी बुद्ध गए नहीं, फिर भी जापान तथागत बुद्ध के मार्ग को अपना राष्ट्र मार्ग समझता है। ये बहुत ही अनोखी बात है। बुद्ध का प्रभाव कितना है, यह धम्म रूपी बुद्ध अपने स्वयं के ऊर्जा के साथ पूरे दुनिया को प्रभावित कर रहा है। इसीलिए तथागत बुद्ध की जितनी अस्थियां थी, दंत धातु थे, लोम धातु थे, नखा धातु थे और अस्थियां, जिन जिन राजा के हिस्से में जो अस्थियां मिली, उन राजाओं ने अपनी राजकोष में से थोड़ा सा पैसा निकाल के वो धातु के ऊपर स्तूपाज, चैत्य, शिलालेख, स्तंभाज तथागत बुद्ध की मेमोरी में, तथागत बुद्ध के स्मरण में, तथागत बुद्ध के धातु को अनुभव करने हेतु और एक राजा तो आज है, वो कल नहीं रहेगा, खत्म होगा, पर उसकी परंपरा चलेगी। उसके जाने के बाद 200 साल के बाद दुनिया को कैसे पता चलेगा कि ये स्वयं तथागत बुद्ध और उनकी अस्थियाँ की ये प्रेरणा है, ये चेतना है, ये ऊर्जा है। तो तथागत बुद्ध की अस्थियों का विसर्जन करने के बजाय तथागत अस्थि अस्थियों के ऊपर महान चैत्य बना दिए। तो हम लोग बोलते हैं वंदामि चैत्यं सब्बं सब्बथानेषु पतिष्ठितं शारीरिक धातु महाबोधि बुद्ध रूपं सकलं सदा सकलं सदा सकलं सदा। ये महान तथागत बुद्ध के प्रति कहा गया पाली बुद्ध वचन है। का क्या कहा गया है? वंदामि चैत्यं सब, जितने चैत्य बने हैं और बुद्ध के समय जितने राजा थे उनके द्वारा बनाए गए चैत्य है, तो हर एक चैत्य में बुद्ध के अस्थि धातु का आपको अनुभव होगा। हर एक चैत्य में कभी दंत धातु, कभी लोम धातु, कभी नखा धातु और महापरिनिब्बाना यात्रा के बाद उनके अस्थियों के ऊपर बहुत सारे चैत्य और स्तूपा बने। तथागत बुद्ध की अस्थियाँ ये स्तूपा में है और उस स्तूपा में बैठकर मैं पाँच मिनट, दस मिनट, एक घंटा, एक दिन, एक रात मैं मेडिटेशन कर रहा हूँ। अल्टीमेटली वो चैत्य और स्तूपाज में स्थापित हुई बुद्ध की अस्थि आपने शरीर पर काम करती है, मन पे काम करती है, मन के शुद्ध और पवित्र होने के प्रोसेस पे काम करती है और आपको चित्त की शुद्धता के एक कदम पास लेकर आती है। क्योंकि you can feel the energy of the Buddha after his Mahaparinibbana. Buddha is always with you in the form of energy, in the form of Dhamma. So, अगर हमें बुद्ध की अस्थियाँ विसर्जन करने के बाद का विधि अगर ये जो चला आ रहा है करते होते किया होता, तो आज कोई चैत्य हमें नहीं दिखाई पड़ता, आज कोई स्तूपा हमको दिखाई नहीं देता। और तथागत बुद्ध के अस्थियों के ऊपर जितने सारे पवित्र जगहें बनी है, वो कभी बनती ही नहीं, क्योंकि अस्थियाँ ही नहीं है। और तथागत बुद्ध का मनुष्य होने, होने का सबसे बड़ा प्रमाण क्या है? तथागत ने दावा किया था कि मैं कोई भगवान नहीं, मैं कोई ईश्वर दाता नहीं, मैं कोई मोक्ष दाता नहीं, मैं केवल एक मनुष्य मात्र हूँ। और ये मनुष्य मात्र होने का सबसे बड़ा प्रमाण क्या है? तो आज भी सारनाथ चले जाइए, बुद्ध गया चले जाइए, लुम्बिनी चली जाइए, तथागत बुद्ध के किसी पवित्र जगह पर जाकर आप पाँच मिनट दस मिनट का मेडिटेशन करने की कोशिश करिए, आपके ऊपर तथागत बुद्ध की एनर्जी का काम शुरू हो जाता है। तथागत बुद्ध की अस्थियाँ यहाँ पर है, इसका मतलब तथागत बुद्ध अवतार नहीं थे, ईश्वर नहीं थे, वो हमारे आपके जैसे केवल मनुष्य मात्र थे। ये सबसे बड़ा प्रमाण इस संसार को स्वयं तथागत बुद्ध की ये अस्थियाँ रक्षित परंपरा ने दी है कि स्वयं तथागत बुद्ध इस संसार के अनेक लोगों की तरह ये स्वयं थे। बुद्ध का, धम्म का और संघ का इस महान संज्ञाओं को पूरा करने की तथागत बुद्ध की प्रज्ञा की ताकत से वो बुद्ध बने। बुद्ध बनने के बाद सारे दुनिया को दुख मुक्त होने का रास्ता बताया, पथ बताया, मार्ग दिया। आर्य अष्टांगिको मग्गो के रूप में तथागत बुद्ध ये सारे संसार को मार्ग देते हैं और मार्गदाता बनते हैं। तथागत बुद्ध की अस्थियाँ केवल अंधभक्ति से कभी हमको उसकी पूजा नहीं करनी है। क्या कहा है? वंदामि चैत्यं सब्बं सब्बठानेषु पतिष्ठितं शारीरिक धातु महाबोधि बुद्ध रूपं सकलं सदा। ये बुद्ध के रूप है। बुद्ध तो चले गए, अगर आज मुझे बुद्ध को मानना होगा, जानना होगा और उनका मनुष्य होने का प्रमाण प्राप्त करना होगा तो मुझे मेरे इतिहास ने दिखाया है, यहाँ पे कुछ संदर्भ आया है कि सारनाथ चले जाइए, बुद्ध का ये धातु वहाँ पे आपको मिलेगा। आज इतने सारे श्रीलंका लोग चले जाते हैं, वहाँ दंत धातु का चैत्य है, तो लोग विजिट करते हैं। किसी राजा के हक में दंत आ गया बुद्ध का, तो वो राजा ने वो दंत धातु के ऊपर एक चैत्य बना दिया और परंपरा चली कि ये तथागत बुद्ध के दंत धातु, लोम धातु, नखा धातु और अस्थि धातु के स्मरण में ये चैत्य, स्तूपा और स्तंभास और शिलालेख बनी है। आप जब भी आओगे, पाँच मिनट, दस मिनट अपने खुद को सारे विकारों से मुक्त करने के लिए तथागत बुद्ध की ये महान अस्थियों की स्थापित हुआ ये चैत्य मुझे कितना सपोर्ट करता है। बुद्ध ने कहा, अगर किसी चीज़ का आपको अनुभव होता है तो ही तुम्हारे बुद्धि के स्तर पर वो सत्य है। अगर अनुभव होगा ही नहीं, फिर अस्थि ही रहने दो या धातु रहने दो, केश धातु, लोम धातु, नखा धातु, जो भी रहने दो, अगर तुम्हें कुछ अनुभव ही नहीं हो रहा तो उसका त्याग कर दो। तथागत बुद्ध की इस महान परंपरा में स्वयं तथागत बुद्ध की अस्थियों का कभी विसर्जन किया नहीं और उसी सिद्धांत को लेकर वही सिद्धांत आपके माता-पिता के प्रति, मुझे जिसने जन्म दिया है वो मेरी माँ, जिसने मुझे जन्म दिया है वो मेरे पिता, बुद्ध से कम नहीं मेरे लिए। जब उनका देहांत होता है, माता-पिता का देहांत होता है, तो उनकी अस्थियाँ मैं मेरे घर में रख सकता हूँ। मैं मेरे घर के आंगन में एक मेरे माँ के स्मरण में छोटा सा स्तूपाज बना सकता हूँ, थोड़ा सा उनका चैत्य बना सकता हूँ। खेत अगर तुम्हारे पास ज़मीन है, उनकी कमाई हुई ज़मीन है, तो वो ज़मीन में एक थोड़ा सा मेरे माँ के स्मरण में चैत्य बना सकता हूँ। अगर सारी अस्थियाँ मैं उनके मरने के बाद के स्वर्ग के प्रति विसर्जन करता हूँ तो उनका स्मरण कैसे करेंगे? सो Buddha Broadcast यूट्यूब चैनल के सभी श्रोता वर्ग, मैं आपसे अनुरोध करता हूँ, स्वयं तथागत बुद्ध के द्वारा बताया हुआ ये वैज्ञानिक सिद्धांत हमें अनुमोदित करता है, हमें प्रेरणा देता है और सत्य के प्रति समीप लेकर जाता है। कभी अपने माता-पिता के अस्थियों के प्रति सजग रहिए और किसी पवित्र गंगा नदी और पवित्र जल में बहने से और विसर्जन करने से माता-पिता को मृत्यु के बाद स्वर्ग मिलता है, ऐसे किसी अवैज्ञानिक सिद्धांतों को मान्यता न देते हुए स्वयं तथागत बुद्ध की अस्थियाँ अगर अपवित्र नहीं होगी तो मेरे माता-पिता की अस्थियाँ कभी अपवित्र नहीं होगी। तथागत बुद्ध की अस्थियाँ चैत्य रूप में रक्षित करने से अशुभ नहीं होता तो मेरे माता-पिता के अस्थियों को रक्षित करने से कोई अशुभ नहीं घटने वाला। सो तथागत बुद्ध की इस महान परंपरा में अनुमोदित होते हुए मैं स्वयं आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप भी तथागत बुद्ध की अस्थियों का सिद्धांत आपके साथ, आपके परिवार के साथ, माता-पिताओं के साथ अनुमोदित करिए, लाभ करिए और हमेशा विज्ञान के संदर्भ में जितना कहा गया है उसे समीप रहकर कुछ करने की कोशिश करिए। आपके प्रति पुनः एक बार मंगल मैत्री प्रकाशित करता हूँ।
यदि आपको यह वीडियो पसंद आ गया, अच्छा लगा, तो आप सभी कल्याण मित्रों के साथ उसको शेयर करिए। Buddha BroadCast यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और जितना हो सके उतना यह संदेश अपने कल्याण मित्रों तक भेज दीजिए, शेयर करिए। आपके प्रति मंगल मैत्री, अनुमोदामी। Thank you very much.